अपने गुरु महाराज जी को सेवा के द्वारा ही हम प्रसन्न कर सकते हैं। और जितनी हम सेवा करेंगे उतने हम भक्त जो है गुरु महाराज जी के नज़दीक आता है। गुरु महाराज उसी भक्त को अपने पास लाते हैं जो उनकी सेवा करता है। और सेवा में गुरु महाराज जी परीक्षा भी लेते रहते हैं। गुरु महाराज जी जो प्रोग्राम आपको देते हैं तो ये सब आपकी परीक्षा होती है कि कौन भक्त इसमें सेवा कर रहा है, कितनी सेवा कर रहा है। और भक्त जो है सेवा के द्वारा गुरु महाराज जी को प्रसन्न भी करता है। ऐसे ही जब सिखों के जो तीसरे गुरु थे अमरदास जी, जब उनका वृद्धावस्था की ओर अग्रसर होने लग गए तो उनके मन में विचार आया कि भाई देखो अब तो मैं वृद्ध हो रहा हूँ, अब जो है गुरु गद्दी के लिए भी कोई सच्चा जो भक्त हो उसको इसमें चुनना चाहिए। तो उन्होंने अपने भक्तों की परीक्षा ली। जैसे ऐसे ही सत्संग हो रहा था, ऐसे ही उनके भी अनगिनत शिष्य ऐसे ही पंडाल में बैठ के सत्संग का श्रवण कर रहे थे। सत्संग समाप्ति के बाद उन्होंने कहा कि देखो इस जो है परिसर में मुझे एक चबूतरा बनाना है और इस चबूतरे को आप लोग इस स्थान पे बनाइए। सुबह हुई, प्रातःकाल हुए, सभी भक्त चबूतरे को बनाने लग गए। शाम हुई, गुरु महाराज जी उस चबूतरे को देखने के लिए आए। कहने लगे नहीं ये चबूतरा ठीक नहीं बना, इसको तोड़ दो। तो जितने भक्त थे उन्होंने मिलके उस चबूतरे को तोड़ दिया। फिर सुबह गुरु महाराज जी ने कहा कि फिर दूसरा चबूतरे का निर्माण करो। फिर भक्त निर्माण करने में लग गए। फिर शाम आई, शाम को गुरु महाराज जी ने फिर कहा नहीं चबूतरा ठीक नहीं बना, इसको फिर तोड़ दो। ऐसे करते करते असंख्य बार गुरु महाराज जी ने कहा चबूतरा बनाओ और शाम को कहा चबूतरा तोड़ दो। जब कई बार ये घटना घट गई तो जो थे अधिकांश भक्तों के मन में ये भावना जागृत हुई कि देखो गुरु महाराज जो है वृद्धावस्था की ओर अग्रसर हो रहे हैं और वृद्धावस्था के कारण ही शायद ये जो है निर्णय लेने की क्षमता खो बैठे हैं, इसीलिए बार-बार कहते हैं कि चबूतरा बनाओ और शाम को कहते चबूतरा तोड़ो। ऐसे करते करते सारे जो भक्त थे वो वहाँ से चले गए। कहने लगे ये तो हम रोज अपना समय गंवा रहे हैं, इससे अच्छा अपने घर चले जाते हैं। और सारे भक्त जो अपने अपने घरों की ओर प्रस्थान कर गए।
जब गुरु महाराज जी निरीक्षण करने के लिए आए तो उन्होंने देखा, उन्होंने कहा अरे केवल वहां पे एक भक्त था, भक्त रामदास, वही चबूतरे का निर्माण कर रहा था। तो उन्होंने कहा भाई रामदास, बाकी भक्त कहाँ गए? तो रामदास जी कहते हैं कि गुरु महाराज, आपकी बार बार जो आज्ञा थी कि बनाओ तोड़ो, बनाओ तोड़ो, उससे इतने बार तो उन्होंने बनाया, लेकिन अंत में उनके मन में आया कि गुरु महाराज जी बार बार बनवा रहे हैं, बार बार तोड़वा रहे हैं, इससे अच्छा है कि हम अपने घर चले जाएं। और सारे भक्त जो हैं अपने घरों की ओर प्रस्थान कर गए। तो उन्होंने गुरु महाराज भक्त से कहते कि भक्त रामदास तू क्यों नहीं गया, तू भी उनके साथ अपने घर चला जाता। तो भक्त रामदास कहते हैं गुरु महाराज मुझे तो आपकी आज्ञा का पालन करना है, मुझे आपकी आज्ञा में रहना है, और आपकी आज्ञा चाहे सौ बार क्या चाहे हजार बार भी आप कहेंगे कि इसे बनाओ, इसे तोड़ो, इसे बनाओ, इसे तोड़ो, मैं वो आपकी आज्ञा का पालन करूंगा, आपकी आज्ञा को शिरोधार्य करूंगा। इसलिए जो है जितनी बार भी आप अभी आज्ञा देंगे मैं आपकी आज्ञा को स्वीकार करूंगा। तब गुरु महाराज उसके प्रश्न से जो उसने उत्तर दिया उससे बड़े प्रसन्न हुए और अपने भक्त को उन्होंने अपने गले लगाया। उन्होंने कहा भक्त, मैं अपने भक्तों की परीक्षा ले रहा था कि देखे कौन भक्त मेरी परीक्षा में पास होता है और कौन नहीं होता, और केवल तुम ही एक भक्त निकले जो उस परीक्षा में पास हुए, और तुम्ही को यह हक है इस गुरु गद्दी पे बैठने का। और उस दिन से उन्होंने उनको गुरु गद्दी स्वीकार उनको दी और अपना संन्यास धारण किया। तो ये होता है गुरु महाराज की हर आज्ञा में उसके पीछे कोई भक्त का जो है लाभ छुपा रहता है, लेकिन जो है कोई बिरला भक्ति उस बात को जान पाता है, उसको समझ पाता है, उसको पहचान पाता है। गुरु महाराज के भी असंख्य भक्त थे, लेकिन उनको गुरु महाराज की बात पे विश्वास नहीं रहा। थोड़ा विश्वास था, कुछ कुछ उन्होंने उसको जो है चबूतरा बनाया, लेकिन जब बार बार बनने और टूटने के बाद उनका विश्वास जो था वो डगमगा गया। केवल एक भक्त रामदास थे जिनका विश्वास अडिग रहा, और जिसका विश्वास अडिग रहता है वही अपने मार्ग में जो है सफल होता है, वही उस परम धाम को प्राप्त करता है। तो इसी प्रकार से गुरु महाराज की प्रत्येक बात का श्रवण करना चाहिए। प्रत्येक बात का श्रवण ही नहीं करना चाहिए, बल्कि इस पे मनन करना चाहिए, इस पे विचार करना चाहिए और उसको अपने जीवन में उतारना चाहिए। जो गंगा जी में डुबकी लगा रहा है, तो गंगा जी में डुबकी लगा रहा है तो उसका तन का मैल तो साफ हो रहा है, लेकिन मन का मैल तो इस प्रांगण में जो सत्संग सुन रहा है उसके मन का मैल तो तभी दूर होगा जब वो सत्संग की में आके पंडाल में बैठ के सत्संग का श्रवण ना कर ले। इसलिए कहा गंगा जी में डुबकी लगाने से तो तन का मैल निकलता है, लेकिन जो है सत्संग की गंगा में डुबकी लगाने से शरीर का भी और मन का भी मैल सब दूर हो जाता है। इसीलिए जो है सत्संग की गंगा की में जो है डुबकी लगानी चाहिए। और गुरु महाराज जी के दर्शन करने से, उनके आशीर्वाद सुनने से तो सारा कल्याण ही कल्याण हो जाता है। इसीलिए तो बाई जी, महात्मा जी आप लोगों को बार बार इसीलिए तो आग्रह करते हैं कि चलो गुरु महाराज जी का प्रोग्राम हो रहा, चलो गुरु महाराज जी के प्रोग्राम को अटेंड करो, उनका दर्शन करो, उनके सत्संग को श्रवण करो, जिससे कि आपके मन के ऊपर जो समाज में रहते रहते जो मल मैल, जो गंदगी जो रोपित होती रहती है, चढ़ती रहती है आपके हृदय रूपी स्थल पे, वो दूर हो जाती है। जिस प्रकार से जब वर्षा नहीं होती तो आप देखते हो पेड़ों में, ज़मीन में, हर जगह आपको धूल ही धूल दिखाई देती है, सब जगह गंदगी दिखाई देती है। लेकिन जैसी वर्षा होती है, वर्षा होने से क्या है, सारी प्रकृति जो है हरी भरी हो जाती है। सारे पेड़ों के ऊपर जो लगी धूल होती है वो साफ हो जाती है। जो फर्श में पड़ी हुई धूल होती है, सड़क में पड़ी हुई धूल होती है, वो सब धूल के जो है साफ हो जाती है। आपको सारी प्रकृति हरी भरी दिखाई दृष्टिगोचर होती है। तो ठीक इसी प्रकार से हम लोग भी समाज में रहते रहते समाज की गंदगी, समाज की बुराइयां, समाज की कुरीतियां, ये सारी गंदगी हमारे हृदय रूपी स्थल में परत दर परत जमती रहती है। लेकिन जब हम सत्संग रूपी वर्षा हमारे ऊपर मिलती है, हमें गुरु महाराज जी के दर्शन होते हैं, उनका आशीर्वचन सुनने को मिलता है, तो क्या होता है, हमारे हृदय स्थल पे पड़ी हुई सारी गंदगी, सारी कुरीतियाँ, सारी परेशानी स्वतः ही वो धुल जाती है और हमारा हृदय फिर से स्वच्छ निर्मल हो जाता है, साफ हो जाता है। और जो है हम जो प्रचार करते हैं तो उसमें भी हमारे मन में जो है अभिमान की भावना नहीं आनी चाहिए। हम ये नहीं कि सेवा कर रहे हैं, सेवा के साथ साथ हम अभिमान को भी अपने अंदर लाते रहें, क्योंकि अभिमान अहंकार जो है व्यक्ति को गर्त में ले जाता है और उसका जो है जो विकास होता है वो नहीं हो पाता। इसलिए अभिमान अहंकार को अपने हृदय रूपी स्थल पे उसको बीज को रोपित ना होने दें, क्योंकि ये ऐसा है जैसे कैंसर होता है, कैंसर जो है पता नहीं चलता, शरीर के अंदर ही रहता है और तब पता चलता है जब डॉक्टर कहता है लास्ट स्टेज है। तो ऐसे ही अभिमान अहंकार रूपी बीज को भी अपने हृदय रूपी स्थल में रोपित ना होने दें, क्योंकि तब जितना वट वृक्ष बन जाएगा कि आपको पता ही नहीं चलेगा और आप कब अपने पद से गिर जाएंगे ये आपको नहीं पता चल पाता। ऐसे ही एक बार जो है कृष्ण महाराज ने देखा कि गरुड़ को और सत्यभामा को, सुदर्शन को जो है अभिमान हो गया। गरुड़ को अपनी वेग पे, सुदर्शन को अपने बल पे और सत्यभामा को अपने रूप पे अभिमान हो गया। तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा ये अभिमान अहंकार तो ठीक नहीं, इनको जो है गर्त में गिरा देगा। तो उन्होंने युक्ति सूझी कि मैं ऐसी एक युक्ति करता हूं जिससे इन तीनों का अभिमान अहंकार जो है ये समाप्त हो जाए। तो भगवान श्री कृष्ण जो एक युक्ति करते हैं और हनुमान जी को जो है अपनी वाटिका में बुलाते हैं और गरुड़ को कहते हैं, हनुमान जी आते हैं और उसमें वाटिका में खूब उथल पुथल करते हैं। भगवान श्री कृष्ण गरुड़ को बुलाते कहते जाओ भाई देखो एक वानर आया, बड़ी उथल पुथल कर रहा है, उसको जो है तुम मेरे दरबार में लेके आओ। अब गरुड़ महाराज जी वाटिका पहुंचते हैं, देखते हैं एक वानर जो है बड़ा उथल पुथल कर रहा है, कोई पेड़ तोड़ रहा है, कोई फल तोड़ रहा है। तो गरुड़ जी को अपने बल पे भी बड़ा अभिमान था कि अरे मेरे पास तो इतना बड़ा बल है, मेरी गति इतनी तेज है, मैं इतनी तेज उड़ जाता हूँ, ये वानर क्या है मेरे सामने। वो वानर को कहते हैं कि चलो कृष्ण भगवान ने तुम्हें बुलाया, चलो। तो वानर कहता मैं किसी कृष्ण भगवान को नहीं जानता, मैं तो केवल प्रभु राम को जानता हूँ। और जब गरुड़ ने उनके साथ बल का प्रयोग किया तो वानर ने उनको खूब अपनी पूंछ से पकड़ पकड़ के खूब उनकी पिटाई कर दी। गरुड़ जी वापस भागे कृष्ण जी के पास, कहने लगे जी भगवान वो तो मैंने जब आपका नाम लिया कि आप बुला रहे हैं तो उन्होंने कहा तो मैं किसी कृष्ण को नहीं जानता, मैं तो केवल प्रभु राम को ही जानता हूँ। और उसने जो है जब मैंने उसके साथ ज़बरदस्ती की तो उसने मेरी बड़ी जम के पिटाई भी कर दी। तब कृष्ण भगवान कहते हैं कि अच्छा ऐसा है तो मैं भगवान राम का रूप धारण करता और तुम ये कहना कि भगवान राम तुम्हें बुला रहे हैं। फिर गरुड़ जी जाते, फिर से वाटिका में जाते और जो है वानर से कहते कि भाई अब भगवान राम ने तुम्हें बुलाया। तो भगवान राम का नाम सुनते ही वानर कहता है मैं अभी चला। तो गरुड़ को अपनी मैं कितनी तेज जो उड़ता हूँ उस पर बड़ा अभिमान था। कहते कि अरे वानर, तुम बड़े देर से पहुंचोगे, चलो तुम मेरी पीठ पे बैठ जाओ, मैं तुम्हें तेजी से ले जाता हूँ। तो वानर कहता है कि नहीं नहीं आप जाओ, मैं अभी मैं पहुंचता हूँ, आप जाओ। गरुड़ चल देता है। तो जब गरुड़ जब भगवान कृष्ण के सामने जो भगवान का रूप धारण किए रहते हैं वहाँ पहुँचते तो देखते हैं कि वानर तो वहाँ पहले ही पहुँचा हुआ है, उनसे पहले ही पहुँच गया। तो गरुड़ को बड़ा मन में होता है कि अरे मैं तो इतना, अब मुझको तो अपने, मैं कितनी तेज उड़ता हूँ उस पर अभिमान था, लेकिन ये वानर तो मेरे से पहले ही पहुँच गया। फिर वानर जो था वो भगवान राम की ओर देखते हैं, उन्हें दंडवत प्रणाम करते हैं, और जो बगल में सत्यभामा थी उसकी तरफ देखते हैं तो वानर कहते हैं कि भगवान आपने अपनी दासी को अपनी बामंगनी क्यों बना रखा है, ये दासी कौन है? तब सत्यभामा को महसूस होता है कि अरे मुझको तो अपने रूप पे कितना अभिमान हो गया था कि मैं बड़ी रूपवती हूँ, लेकिन ये वानर तो मेरे को एक दासी समझ रहा है। तो फिर जो है, और जब वानर जब बुलाया होता है तो भगवान श्री कृष्ण सुदर्शन को कहते हैं कि तुम मेरे दरवाजे में द्वारपाल बन जाओ और किसी को भी नहीं आने देना, उसको रोक लेना, किसी को मेरे दरबार के अंदर आने की इजाज़त नहीं है। लेकिन जब वानर आते हैं तो सुदर्शन उनको रोकता है, तो हनुमान जी जो थे वानर के रूप में थे, वो सुदर्शन को ही पकड़ के अपने कांख के नीचे दबा देते हैं और उसको लेके दरबार में पहुंच जाते हैं। तब भगवान श्री कृष्ण पूछते हैं कि अरे वानर, मैंने तो सुदर्शन को द्वारपाल बना रखा था कि कोई अंदर नहीं आएगा, तुम कैसे अंदर आ गए? तब वानर कहता है कि अरे वो आपने द्वारपाल नियुक्त किया था, उसने मुझे रोका तो मैं उसे अपने कांख में दबा के ले आया और अपनी कांख को हटा के वो सुदर्शन को बाहर कर देते हैं कि ये आपका जो है, ये द्वारपाल आपका ये है। तब सुदर्शन को भी जो अभिमान था कि मेरे अंदर इतना तेज है, वो तेज, वो अभिमान भी उसका समाप्त हो जाता है, गरुड़ भी समाप्त हो जाता है। तब भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि मैं देखो गरुड़, सत्यभामा और सुदर्शन, तुम तीनों को अभिमान हो गया था अपने रूप पे, अपने बल पे, अपने तेज पे, और तुम्हारे अभिमान को तोड़ने के लिए मैंने युक्ति बनाई, वानर कोई और नहीं है, ये भक्त हनुमान है।
और तुम्हारे गरुड़ को तोड़ने के लिए ये सारा मैंने ये सारी युक्ति रचाई थी। तब तीनों को अपने अभिमान का एहसास होता है, तीनों भगवान श्री कृष्ण से जो है अपनी माफ़ी मांगते हैं, गलती का एहसास करते हैं, उन्हें होता है। तो ऐसे समय में रह, समय समय में समाज में रहते रहते हर जीव के अंदर ये उसकी कमजोरी होती, कोई उसकी अगर तारीफ करेगा तो वो भूल जाता है। कोई कहेगा अरे आप जी प्रेमी जी, आपके बड़ावा बड़ा सेवक तो हमने आज तक दरबार में देखा ही नहीं, आप कितनी सेवा करते हो। इसी में जो है वो भक्त जो है अभिमान अहंकार के अंदर आ जाता है। और फिर जब ये अभिमान अहंकार का एक बीज थोड़ा सा रोपित हुआ नहीं कि कब वो वट वृक्ष बन जाएगा वो आपको भी नहीं पता चलेगा। इसीलिए कहा गया जो जो सच्चा, जो एक अच्छा शासक होता है, जो अच्छा एक राजा होता है, वो अपने आसपास चटुकारताओं को नहीं रखता, चापलूसी करने वालों को नहीं रखता, बल्कि उनकी जो कमियां बताएं उनको रखता है कि जो समय समय पे उनकी कमियां बताता रहे वही जो है अच्छा शासक कहलाता है, वही अच्छा राजा कहलाता है। हम अपने चारों तरफ चापलूसों को बैठा के रख लें, हाँ हाँ बहुत अच्छा, आप तो बड़ा अच्छा है, आपका जैसा काम तो कोई कर ही नहीं सकता, आप जैसा सत्संग कोई सुना ही नहीं सकता, आप जैसा कोई सेवा कर ही नहीं सकता, आप ना होते तो प्रोग्राम ही ना होता। ये सारी बातें सुन सुन के जो है सेवक के अंदर भी अभिमान अहंकार हो जाता है और वो अपने पथ से भ्रष्ट हो जाता है। इसलिए जो है हमें भी ऐसी अभिमान अहंकार से दूर रहना है और जो चटुकारता लोग होते हैं, जो चापलूसी करने वाले लोग हैं, उनसे भी दूर होना चाहिए। तभी कहा कि सच्चा मित्र कौन होता है? सच्चा मित्र वो होता है जो आपकी कमियों को बताए, वही सच्चा मित्र होता है। जो आपकी चापलूसी करे, आपकी झूठी प्रशंसा करे, वो आपका सच्चा मित्र नहीं है। सच्चा मित्र वो है जो आपकी कमियों को बताए, आपके अंदर क्या कमी है उसको बताए, वही सच्चा मित्र है। इसलिए जो है सच्चे मित्र को जानिए, सच्चे मित्र को पहचानिए और जो है चापलू चापलूसी से, जो चापलूसी करता है, जो आपकी झूठी प्रशंसा करता है, उससे दूर रहना चाहिए। तभी हम अपने इस मार्ग को चलने में सक्षम हो सकते हैं और इस मार्ग को पूरा करने में उस जो हमारा गोल है, जो हमारा लक्ष्य है, उस परम धाम को प्राप्त करने का जो हमारा लक्ष्य है, उस लक्ष्य को हम तभी प्राप्त कर सकते हैं। नहीं तो बहुत से हजारों असंख्य लोग इस पथ पे चलते हैं, लेकिन सब लोग क्या परम धाम तक पहुंच पाते हैं, उस लक्ष्य को पूरा कर पाते हैं? नहीं।
क्योंकि रास्ते में कितने ही आप कोई बाधाओं से डर जाएगा, कोई परेशानियों से डर जाएगा, कोई अभिमान अहंकार से ग्रसित हो जाएगा, कोई लोभ माया मोह के चक्कर में पड़ जाएगा, और उससे क्या होता है, कोई धन के चक्कर में पड़ जाता है, और उससे क्या होता है, आदमी पथ भ्रष्ट हो जाता है और जिस रास्ते पे वो चलता है उस रास्ते से वो भटक जाता है, उस सत्य मार्ग से भटक जाता है और असत्य के मार्ग में चलने लगता है। और जब असत्य के मार्ग में चलोगे तो उस परम धाम को कैसे प्राप्त करोगे? उस परम धाम को तो हम प्राप्त ही नहीं कर सकते। इसलिए जो है, इसीलिए कहा कि नित्य जो है गुरु महाराज जी का सुमिरण करना चाहिए, भक्ति करनी चाहिए, भजन करना चाहिए, जिससे कि हम इन सब कुरीतियों से, इन सब बुराइयों से बचे रहें। और समय समय पे गुरु महाराज जी के दर्शन, सत्संग का लाभ इसीलिए प्राप्त करना चाहिए कि जो बुराइयां हमारे हृदय में अगर आती भी हैं तो बुराइयां हमारी दूर हो जाएं, हमारा हृदय स्थल साफ हो जाए, निर्मल हो जाए और फिर से हम गुरु महाराज की भक्ति और कर सकें।